आज दोपहर एक बड़ी खबर आई। बड़ी खबर ये आई कि NCERT, जिसकी किताबें सीबीएसई बोर्ड के सभी स्कूलों में पढ़ाई जाती है, उसमें अब इंडिया को रिप्लेस कर दिया गया है भारत से। यानी जहां लिखा है इंडियन हॉकी टीम, वहां पर हो जाएगा भारतीय हॉकी टीम, और इंग्लिश में भी लिखा है इंडियन हॉकी टीम तो हो जाएगा भारतीय हॉकी टीम। तो हिंदी हो या अंग्रेजी हो, इंडिया को भारत पढ़ा जाएगा। ऐसी खबर आई कि NCERT ने फैसला ले लिया और अगली बार जो 2024-25 का सत्र है उसमें जब किताबें छप कर आएंगी तो इंडिया रिप्लेस होगा भारत से। बहुत बड़ी खबर थी क्योंकि विश्व भर में तो इंडिया ही प्रयोग होता है और टीम इंडिया ही कहा जाता है, क्रिकेट हो, हॉकी हो आ, या आईआईटी हो, इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी हो, इंडिया तो हर जगह है और इंडिया को अब भारत से रिप्लेस कर दिया जाएगा। एक बहुत बड़ी खबर थी, अचानक से ये फैसला ले लिया गया। NCERT ने, एजुकेशन मिनिस्ट्री ने, जो हमारी बात हुई वहाँ के अधिकारियों से, इसको डिनाई किया है। उन्होंने कहा कि ये जो खबर है वो पूरी तरीके से भ्रामक है। NCERT ने ऐसा कोई फैसला नहीं लिया है। ये सब ज़रूर है कि नेशनल करिकुलम फ्रेम वर्क के तहत एक नया सिलेबस डिज़ाइन किया जा रहा है, उसके लिए तमाम कमिटीज़ NCERT ने बनाई हैं। उसमें से एक कमिटी है जिसके प्रमुख आइजैक हैं। उस कमिटी की ये रिकमेंडेशन है, यानी उनका एक प्रस्ताव है कि इंडिया की जगह सभी किताबों में भारत कर दिया जाए, जिसे NCERT ने अभी तक स्वीकार नहीं किया है, ना ही शिक्षा मंत्रालय ने स्वीकार किया है। तो अगले सत्र में ऐसा नहीं होने वाला है कि सभी किताबों में इंडिया की जगह भारत हो जाए। इस कमेटी ने ये रिकमेंडेशन दिया है। 28 कमिटीज़ हैं, उसमें से एक कमेटी ये है और उसने रिकमेंडेशन दिया। उसने ये भी कहा है कि जो जो सब्जेक्ट हो, जो सोशल साइंस हो, उसमें जो हिंदू राजाओं की विजय गाथाओं को हाईलाइट करके पढ़ाया जाए, ना कि कैसे पृथ्वीराज चौहान हार गए मोहम्मद गौरी से, या जो हिंदू राजा हैं या भारतीय शासक जो हारे हैं उनकी हार की कहानियाँ ना बताई जाए, जो उनकी जीत की कहानियाँ हैं वो बताई जाएँ। एंशिएंट हिस्ट्री को क्लासिकल हिस्ट्री करके पढ़ाया जाए। काफ़ी अमूल चूल बदलाव करने चाहिए। एक इंडियन नॉलेज सिस्टम हो जिसके तहत हर बच्चे को पढ़ाया जाए भारत के बारे में। तो ऐसे तमाम रिकमेंडेशंस दी हैं, उसमें जेएनयू के प्रोफेसर्स हैं, डीयू के प्रोफेसर्स हैं, और एक कमेटी की रिकमेंडेशन है 28 में से एक। और NCERT के पास ऐसे बहुत सारे रिकमेंडेशंस आ रहे हैं। तो ये खबर कि NCERT ने मान लिया है उस प्रस्ताव को, ये बिल्कुल गलत है। NCERT ने बिल्कुल साफ कहा है कि अभी ऐसा नहीं हुआ है। बहुत सारी कमिटीज़ में से एक कमेटी की एक रिकमेंडेशन आई है जिसको जिस पर विचार किया जाएगा, फैसला लेना बाकी है। अभी NCERT ऐसा कुछ नहीं करने जा रही है। यहाँ तक कि जब खबर आई तो हमने शिक्षा सचिव को फ़ोन किया तो शिक्षा सचिव को पता ही नहीं था। उन्होंने कहा कि ऐसा हुआ ही नहीं है। फिर उन्होंने पता किया और बताया कि उनकी NCERT के चेयरमैन से बात हुई, ऐसा कोई फैसला नहीं लिया गया है। और साफ तौर पर जो अभी फिलहाल जो शिक्षा मंत्रालय है उसकी तरफ से आधिकारिक तौर पर कहा गया है कि एनसीईआरटी इसको लेकर के डिटेल क्लैरिफिकेशन इशू करेगी और तब तक एनसीईआरटी को लेकर कोई भ्रामक खबरें ना चलाई जाएं। तो एनडीटीवी ने हमेशा की तरह जिम्मेदारी जिम्मेदारी की जो पत्रकारिता करते हैं उसी के तहत हमने वो निभाया और हमने दर्शकों को बता रहे हैं कि आ, इंडिया को नहीं रिप्लेस किया जा रहा है किताबों में भारत से। आ, अभी ये सिर्फ एक कमेटी का रिकमेंडेशन है, एनसीईआरटी इस पर कोई फैसला अभी तक नहीं ले पाई है और अभी नहीं लिया गया है। दिल्ली से अश्विनी मेहरा के साथ Saurabh Shukla, NDTV India.